Hello friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। daily current affairs की सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे 16 जुलाई 2022 से related most important current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, लास्ट तक सुनिएगा। लास्ट में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो पीडीएफ मिल जाएगा Telegram Channel पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले मोटिवेशन देख लेते हैं। अवसर की प्रतीक्षा में मत बैठो, आज का अवसर ही सर्वोत्तम है। जी हाँ दोस्तों, हमें अवसर की प्रतीक्षा नहीं करनी चाहिए, वेट नहीं करना चाहिए कि जब अवसर आएगा तभी हम कोई कार्य करेंगे। नहीं, जो कुछ आज आपके पास है उसे ही अवसर में बदलो और आगे बढ़ो। तो दोस्तों, इसी प्रकार से आप अपनी स्टडी में भी अवसर की प्रतीक्षा मत करो, आज से जो कुछ आपके पास है उसको अवसर बनाओ और आगे बढ़ो। चलिए फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। मारबर्ग वायरस किस देश में पाया गया है? तो हाल ही में जो मारबर्ग वायरस है ये घाना देश में पाया गया है। किस देश में पाया गया है दोस्तों? घाना देश में। तो दोस्तों, यह जो वायरस है ये एबोला वायरस की तरह है, जिसमें बुखार के साथ ब्लीडिंग भी होती है। यह चमगादड़ों से फैलने वाला वायरस है और इसकी जो अवधि होती है वो 2 से 21 दिनों की होती है। सितंबर 2021 में गिनी में एक मामले की पुष्टि की गई थी। इससे पहले यह अंगोला, कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य, युगांडा, केन्या और दक्षिण अफ्रीका में भी देखा गया है। ठीक है दोस्तों, बात आई है घाना की। तो घाना से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों, घाना किस कॉन्टिनेंट में है? तो ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है। घाना की कैपिटल क्या है? अक्रा है। घाना के प्रेसिडेंट कौन है? तो दोस्तों उनका नाम है नाना अकूफो अड्डो। ठीक है, वहां के प्रेसिडेंट है। और दोस्तों घाना में एक बहुत ही प्रसिद्ध लेक है जिसका नाम है बोल्टा लेक। क्या नाम है? बोल्टा लेक। ठीक है, इसके पड़ोसी देश कौन कौन से हैं, यानी घाना देश के पड़ोसी देश कौन कौन हैं? बुर्किना फासो, टोगो और कोट लिब्रियो जो हैं यहाँ के पड़ोसी देश हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये सभी पॉइंट जो हैं वो नोट कर लीजिएगा घाना के बारे में। अगला प्रश्न है, ध्यान से सुनिएगा। सिंगालीला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है जहां 20 लाल पांडा लाने की योजना बनाई जा रही है? तो दोस्तों जो सिंगी लीला राष्ट्रीय उद्यान है ये पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल में है और यहाँ पर 20 लाल पांडा लाने की योजना बनाई जा रही है। दोस्तों ऐसा पाया गया है कि जो सिंगी लाला जो राष्ट्रीय उद्यान है या सिंगी लीला राष्ट्रीय उद्यान है, इसमें लाल पांडा के लिए बहुत उपयुक्त जगह है। तो इसलिए जो पद्मजा नायडू हिमालयन जूलॉजिकल पार्क है उसने ये कहा है कि अगले पाँच सालों में यहाँ पर 20 लाल पांडा लाए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, जो पेंगोलिन है और लाल पांडा है ये दुनिया भर में सबसे अधिक तस्करी किए जाने वाले जानवर हैं। यानी लाल पांडा की तस्करी की जाती है, लोग इसको मार देते हैं और इसके जो ऑर्गन्स होते हैं उनको बेचने का काम करते हैं। तो इसलिए जो इनकी संख्या है वो लगातार घटती जा रही है, तो इनको बचाने के लिए ही ये काम किया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, तो सिंगी लीला पश्चिम बंगाल में दार्जिलिंग जिले में सिंगी लीला रिज पर स्थित एक अत्यधिक संरक्षित क्षेत्र है। दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट जो नेशनल पार्क हैं उनकी भी बात कर लेते हैं, जैसे बेतला नेशनल पार्क किस राज्य में है? झारखंड में है। सिमली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है दोस्तों? उड़ीसा में है। नागार्जुन सागर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? आंध्र प्रदेश में है। ये नागार्जुन सागर जो है वो कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। गिर नेशनल पार्क है गुजरात में, सरिस्का नेशनल पार्क है राजस्थान में, माधव नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश में, चंद्रप्रभा नेशनल पार्क है उत्तर प्रदेश में, सिरोही नेशनल पार्क है मणिपुर में। तो ये सभी पॉइंट जो है वो नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, बहरीन में आयोजित एशियाई अंडर ट्वेंटी कुश्ती चैंपियनशिप में भारत ने कितने मेडल जीते हैं? तो दो, दोस्तों भारत ने 22 मेडल जीते हैं। ठीक है, जिसमें से अगर हम बात करें तो फोर गोल्ड हैं, नाइन सिल्वर हैं और नाइन ब्रॉन्ज मेडल हैं। तो इस प्रकार से टोटल 22 मेडल हो जाते हैं। और जो प्रियंका, अर्जू और अंतरिम थी, इन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया है। और जो महिला कुश्ती टीम थी उसने सेकेंड रैंक हासिल की है और पुरुषों की जो फ्री स्टाइल टीम थी उसमें उसने सेकेंड रैंक हासिल की है। पुरुषों में फ्री स्टाइल पहलवान सुजीत ने 65 किलोग्राम भार वर्ग में भारत के लिए चौथा गोल्ड मेडल जीता था। ठीक है दोस्तों, प्रियंका, अर्जू और अंतरिम ने गोल्ड मेडल जीता और किसने जीता था? सुजीत ने गोल्ड मेडल जीता था। तो ये पॉइंट जो है वो नोट कर लीजिएगा। यहाँ पर बात आई है दोस्तों स्पोर्ट्स की, तो स्पोर्ट्स से जुड़े हुए कुछ हाल ही में चर्चा में रही खबरों को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों बर्मिंघम वर्ल्ड गेम 2022 में अभिषेक वर्मा और ज्योति सुरेखा बेन्नम ने तीरंदाजी में कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा ये आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि दोस्तों इस प्रकार के जो खेल होते हैं जिनमें पहली बार ऐसी चीजें होती हैं तो वो अक्सर आपके एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, मलेशिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022 में पुरुष सिंगल्स यानी मेंस सिंगल्स का खिताब किसने जीता है? तो विक्टर एक्सेलसन ने जीता है जो कि डेनमार्क थे। एलोडा कप 2022 में अल्फिया पठान और गीतिका ने बॉक्सिंग में कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। रणजी ट्रॉफी 2022 का जो टाइटल है वो किसने जीता है? मध्य प्रदेश ने जीता है। फुट फीफा फुटबॉल रैंकिंग में जो इंडियन टीम है उसकी क्या रैंक रही है? तो दोस्तों वन हंड्रेड फोर पर पहुंच गई है। ठीक है, तो भारतीय पुरुष टीम जो है वो 104 नंबर पर पहुंची है फीफा फुटबॉल रैंकिंग में। रोमेली धर किस खेल से रिलेटेड है जिन्होंने अभी हाल ही में रिटायरमेंट लिया है? तो दोस्तों वो क्रिकेट से रिलेटेड हैं। भारतीय क्रिकेट टीम की वो कप्तान रह चुकी हैं जिन्होंने अभी हाल ही में क्रिकेट से संन्यास लिया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश को यूरो मुद्रा अपनाने की मंजूरी मिल गई है? तो दोस्तों अभी हाल ही में जो क्रोएशिया कंट्री है उसको यूरो मुद्रा अपनाने की मंजूरी दी गई है, यानी कि अब जो क्रोएशिया है वो 1 जनवरी 2023 से जो यूरो करेंसी है उसको अपना सकता है। अभी वर्तमान में क्रोएशिया की करेंसी क्या है? तो क्रोएशियाई कुना जो है वो क्रोएशिया की करेंसी है, लेकिन अब क्रोएशिया जो है वो 1 जनवरी 2023 से यूरो मुद्रा को यानी यूरो करेंसी को अपना सकता है, अडॉप्ट कर सकता है। क्रोएशिया जो है वो यूरो करेंसी अपनाने वाला बीसवां देश है। अंतिम बार 2015 में लिथुआनिया ने यूरो मुद्रा को अपनाया था। दोस्तों यूरोपीय यूरो जो है वो यूरोपीय यूनियन की ऑफिशियल करेंसी है। देशों के इस समूह को यूरोजोन कहा जाता है, यानी कि जो देश यूरो करेंसी को अपनाते हैं उन्हें यूरोजोन के अंतर्गत लाया जाता है या यूरोजोन कहा जाता है। बात आई है दोस्तों यहाँ पर यूरोपीय यूनियन की, तो यूरोपीय यूनियन में कितने कंट्री शामिल हैं? तो 27 कंट्री शामिल हैं। दोस्तों यूरोपीय यूनियन में कितने देश अभी भी यूरो करेंसी का उपयोग नहीं करते हैं? तो जो एट ऐसी कंट्री हैं जो यूरो करेंसी का उपयोग नहीं करते हैं। यूरोपीय न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? तो 1952 में यूरोपीय न्यायालय की स्थापना की गई थी। यूरोपीय यूनियन के संसदीय संस्थान को क्या कहा जाता है? यूरोपीय संसद संसद कहा जाता है या यूरोपीय काउंसिल कहा जाता है। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट है। दोस्तों मोहम्मद मुस्तफिजुर रहमान किस देश के भारत में हाई कमिश्नर नियुक्त किए गए हैं या उच्चायुक्त नियुक्त किए गए हैं? तो दोस्तों जो मोहम्मद मुस्तफिजुर रहमान है ये बांग्लादेश के हैं और ये बांग्लादेश के भारत में हाई कमिश्नर नियुक्त किए गए हैं। वो किसका स्थान लेंगे? तो वो मोहम्मद इमरान की जगह लेने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए फ्रेंड्स बांग्लादेश की बात आई है तो बांग्लादेश से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों जो बांग्लादेश है ये भारत के पूर्व दिशा में स्थित है। कैपिटल क्या है बांग्लादेश की? ढाका है। करेंसी याद रखिएगा टका है। ठीक है, बांग्लादेश की संसद को क्या कहते हैं? तो जातीय संसद के नाम से जाना जाता है। प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना है। प्रेसिडेंट कौन है? अब्दुल हामिद है। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा ये सभी पॉइंट। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ब्रिक्स श्रम और रोजगार मंत्रियों की बैठक किसकी अध्यक्षता में की गई? तो दोस्तों अभी हाल ही में ब्रिक्स श्रम और रोजगार मंत्रियों की बैठक की जो अध्यक्षता है वो चीन के द्वारा की गई है। दोस्तों आपको एक पॉइंट याद रखना है कि ब्रिक्स से रिलेटेड जितनी भी चीजें आए, जितनी भी बैठकों की बात की जाए 2022 में, ठीक है, तो वो आप उसका जो आंसर है वो चाइना लगाइएगा, क्योंकि चाइना जो है वो 2022 की जो समिट है उसकी मेजबानी कर रहा है, तो जितनी भी बैठकें होंगी उसकी अध्यक्षता चाइना ही करेगा। और 2021 में जो समिट हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो वो हुआ था इंडिया में, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो हाल ही में केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्री ने चीन की अध्यक्षता में आयोजित ब्रिक्स श्रम और रोजगार मंत्रियों की बैठक में भाग लिया। तो ब्रिक्स में कितने देश शामिल हैं? पांच देश शामिल हैं। कौन कौन? ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। ब्रिक्स दुनिया की प्रमुख उभरती अर्थव्यवस्थाओं का एक ग्रुप है जिसमें ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका शामिल हैं। 2001 में ब्रिटिश अर्थशास्त्री ओ नील ने ब्राजील, रूस, भारत और चीन की चार उभरती अर्थव्यवस्थाओं के लिए एक शब्द यूज किया था जिसका नाम था ब्रिक्स, ठीक है, B R S B R I C, BRIC था, ठीक है। 2006 में ब्रिक विदेश मंत्रियों की पहली बैठक के दौरान समूह को औपचारिक रूप दिया गया, यानी ये मान सकते हैं कि जो ब्रिक है उसकी पहली मतलब पहली बैठक जो है विदेश मंत्रियों की वो 2006 में हुई थी। फिर 2010 में इसमें साउथ अफ्रीका भी शामिल हो गया, तो ये फिर ब्रिक्स हो गया, ठीक है। ये पॉइंट जो है वो नोट कर लीजिएगा। दोस्तों, ब्रिक्स देशों की 2021 की अध्यक्षता किस देश ने की है? इंडिया ने की है। 2023 में ब्रिक्स देशों की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? साउथ अफ्रीका करेगा। ब्रिक्स देशों की आबादी कुल वैश्विक आबादी की कितने प्रतिशत है? दोस्तों इकतीस इकतालीस प्रतिशत है, यानी पूरी दुनिया में जितनी भी पॉपुलेशन है उसका 41% इन पांच देशों के पास है। ब्रिक्स देशों के पास कुल वैश्विक जीडीपी का कितने प्रतिशत है, यानी जो ग्लोबल जीडीपी है उसका 24% इन चार देशों के पास है। तो ये पॉइंट जो है वो नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों विश्व युवा कौशल दिवस जो है वो 15 जुलाई को मनाया गया। कब मनाया गया? 15 जुलाई को मनाया गया। हर साल 15 जुलाई को मनाया जाता है। 18 दिसंबर 2014 को यूनाइटेड नेशन के द्वारा, यूनाइटेड नेशन असेंबली के द्वारा ये घोषित किया गया कि 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस मनाया जाएगा। इसका प्रस्ताव किसने रखा था? श्रीलंका ने रखा था। सपोर्ट किसने किया था? चाइना ने किया था। इसका उद्देश्य युवाओं के लिए बेहतर सामाजिक आर्थिक परिस्थितियों को प्राप्त करना है और बेरोजगारी और अल्प रोजगार की चुनौतियों का समाधान करने के साधन के रूप में कार्य करना है। यानी इसका उद्देश्य ये है कि जो बेरोजगार युवा हैं उनके लिए कुछ काम किया जाए, ठीक है। तो याद रखना है 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस मनाया जाता है। तो हाल ही में मनाए गए कुछ इंपॉर्टेंट डे डिस्कस कर लेते हैं, जैसे 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस, 2 जुलाई को जीएसटी डे मनाया गया, 4 जुलाई को अमेरिकी स्वतंत्रता दिवस, 6 जुलाई को विश्व जूनोज दिवस मनाया गया, 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया गया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डे है ये। 12 जुलाई को विश्व मलाला दिवस, 22 जुलाई को राष्ट्रीय झंडा अंगीकरण दिवस मनाया जाता है, 29 जुलाई को विश्व बाघ दिवस मनाया जाता है।
लास्ट क्वेश्चन है लेक्चर का, ध्यान से सुनिएगा। भारत में मंकी पॉक्स का पहला मामला किस राज्य में दर्ज किया गया? तो दोस्तों केरल में दर्ज किया गया। मंकी पॉक्स अभी हाल ही में बहुत चर्चा में रहा है, यूरोप में इसका प्रकोप देखने को मिला है और अभी हाल ही में जो डब्ल्यू एच ओ का नेटवर्क है उसने इसे महामारी घोषित किया था। ठीक है दोस्तों, तो 14 जुलाई 2022 को भारत में मंकी पॉक्स का पहला मामला देखा गया है और यूएई से केरल लौटे एक व्यक्ति में बीमारी के लक्षण डेवलप हुए हैं। इस नमूने को पुणे में नेशनल वायरोलॉजी इंस्टीट्यूट भेजा गया है। ठीक है दोस्तों, और 14 जुलाई की शाम को इसकी पुष्टि कर दी गई है। ठीक है दोस्तों, मंकी पॉक्स एक जूनोटिक बीमारी है। जूनोटिक बीमारियां क्या होती हैं? जो जानवरों से इंसानों में फैलती हैं। दोस्तों जो मंकी पॉक्स है उसका पहली बार उन्नीस सौ अंठावन में बंदरों में मामला पाया गया था। तो ये पॉइंट जो है वो नोट करिएगा। ठीक है, अब आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो उनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है जीएसटी दिवस कब मनाया गया? सेकंड है मंकी पॉक्स का पहला मामला बंदरों में कब पाया गया? और थर्ड क्वेश्चन है रणजी ट्रॉफी 2022 का खिताब किसने जीता है? तो इन सभी प्रश्नों के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। लेक्चर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।